नमस्ते साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel digital Sahayata पर। तो साथियों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की सोलहवीं किस्त को लेकर कुछ अपडेट्स निकल कर आ रहे हैं और जिसमें डेट भी बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत लाभार्थियों को जो सोलहवीं किस्त जारी की जाएगी उसकी ऑफिशियल डेट जो है पब्लिश हो चुकी है। तो साथियों, इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊँगा कि ऑफिशियल डेट जो है क्या बताया गया है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभार्थियों को, और ये भी बताया गया कि इस बार काफ़ी जल्दी ही लाभार्थियों को सोलहवीं सोलहवीं किस्त जो है मिलने वाली है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा ताकि स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आप सभी को अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो साथियों, इससे कुछ दिन पहले जो है आपको अपडेट्स मिला होगा और हमने भी हमारे चैनल के माध्यम से बताया था आप सभी को कि ऑफिशियली भारत सरकार यानी कि इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से ये अनाउंस किए गए थे कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत अब लाभार्थियों को साल में जो है चार किस्त दिए जाएंगे। इससे पहले तीन किस्तों में आ, कुल छः हज़ार रुपये जो है दिए जाते थे, लेकिन दोस्तों अब जो है टोटल चार किस्तों में लाभार्थियों को आठ हज़ार रुपये जो है मिलने वाले हैं। तो आ, जैसे ही घोषणा की गई थी उसी के आधार पर पोर्टल पर भी कुछ डेटा अपडेट हुई है और उसको लेकर डेट्स भी अब आ रहे हैं निकल कर, जिसमें बताया जा रहा है कि लाभार्थियों को दिसंबर माह से जनवरी माह के बीच में ही आ, जो आ, दोस्तों सोलहवीं किस्त है वो रिसीव हो जाएगी और ये अतिरिक्त किस्त जो एक ऐड किया गया है उसकी राशि होगी। तो चलिए मैं आप लोगों को यहाँ पर डिटेल बता देता हूँ कि अभी जो लाभार्थियों को पैसे मिले हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, ये जो पैसे लाभार्थियों को रिसीव हुए हैं दोस्तों, ये है अगस्त से नवंबर के बीच जो पैसे लाभार्थियों के खाते में ट्रांसफर किए जाते हैं और उसके बाद जो पैसे दिए जाते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं दिसंबर माह से मार्च माह के बीच कभी भी ये पैसे दिए जाते थे। पिछले जो इंस्टॉलमेंट्स दिए गए हैं वो एक जनवरी को भी लाभार्थियों के खाते में दिए गए हैं, तो हो सकता है कि एक जनवरी को भी मिले, लेकिन ऑफिशियली जो एक इंस्टॉलमेंट बढ़ाया गया है उसके आधार पर बताया जा रहा है कि दिसंबर माह के अंत या फिर जनवरी माह के प्रारंभ में ही ये जो नया किस्त ऐड किया गया है वो लाभार्थियों के खाते में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। ऑफिशियली अभी तक डेट को लेकर कोई भी जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन जैसा कि आप सभी को पता है कि पोर्टल पर ये जानकारी उपलब्ध है कि दिसंबर से ही पैसे लाभार्थियों को दिए जा सकते हैं और इसकी जो आधिकारिक सूचना है वो पोर्टल पर अपडेटेड है। तो साथियों, जैसे ही लेटेस्ट अपडेट भारत सरकार की तरफ से इसको लेकर आएगी तो सबसे पहले जानकारी आपको हमारे चैनल पर ही मिलेगी। चैनल पर बने रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए अगर अच्छा लगा है तो, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा के रखिएगा ताकि हर वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।